आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो, प्रश्न इस प्रकार से है कि हमको पूछा गया है कि अम्लों के संक्षारण पर टिप्पणी कीजिए। तो देखिए, अम्लों का संक्षारण होता क्या है उसको जानने से पहले हमें समझना पड़ेगा कि संक्षारण क्या होता है। तो देखिए, संक्षारण, संक्षारण को हम अंग्रेजी में कोरोजन के नाम से भी जानते हैं। तो संक्षारण का अर्थ होता है कि अम्ल या क्षार के द्वारा, अम्ल या क्षार जो है जब किसी धातु की सतह पर जाते हैं, धातु की सतह पर जाते हैं तो वो धातु की सतह पर धातु के साथ अभिक्रिया करते हैं। तो अम्ल और क्षार है, आप उनको धातु की सतह पर आएँगे और धातु की सतह पर वो धातु के साथ अभिक्रिया करेंगे और इस तरीके से धातु के साथ अभिक्रिया करके वो धातुओं को दूसरे तत्वों में, उनके ऑक्साइडों में, सल्फाइडों में और कार्बोनेटों में बदल देते हैं। तो धातु के साथ अभिक्रिया करके वो धातु के ऑक्साइड बना देते हैं और या फिर वो सल्फाइड बना देते हैं या फिर वो सल्फेट बना देते हैं इत्यादि। इस तरीके से धातुओं को उनके ऑक्साइड, सल्फाइड, सल्फेटों आदि इनमें बदल देते हैं। तो इस तरीके से धातु जो है वो खत्म होने लगती है और इसी घटना को हम संक्षारण के नाम से जानते हैं। तो अब संक्षारण में हमसे पूछा अम्लीय संक्षारण क्या है, तो आपको समझ में आ जाएगा कि अम्लीय संक्षारण का मतलब ये होगा कि अम्लीय संक्षारण में ये धातुओं का जो संक्षारण है वो अम्लों के द्वारा होगा। तो और दिख रहा है हमें कि जो इसके अंदर एक अम्ल आएगा वो धातु के साथ अभिक्रिया करेगा धातु की सतह पर, और उसके साथ अभिक्रिया करके उस धातु को जो है उसके ऑक्साइड, ऑक्साइड या सल्फाइड इत्यादि में ये बदल देगा। तो इसको हम कहते हैं अम्लीय संक्षारण। उदाहरण के तौर पे यदि हम देखें, यदि हम इसको उदाहरण के तौर पे देखें तो हम लोहे का उदाहरण ले सकते हैं कि जो लोहे पे जंग लगता है, जो रस्ट, अंग्रेजी में रस्ट कहते हैं, जो आता है, वो भी संक्षारण का ही उदाहरण है। तो उसमें क्या होता है कि जो आयरन है, Fe है, आयरन जो है, उस पर कार्बन डाइऑक्साइड अभिक्रिया करती है।
और संक्षारण में जल की उपस्थिति भी आवश्यक है और वातावरण की ऑक्सीजन जो है वो भी इस्तेमाल होती है। तो यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड, जल और वातावरण की ऑक्सीजन ये तीनों ही अभिक्रिया करते हैं आयरन के ऊपर और बनाते हैं F E H C O three का होल ट्वाइस, यानी कि फेरस बाइकार्बोनेट बनाते हैं। फिर ये ferrous bicarbonate F E H C O three का जो होल ट्वाइस है वो फिर जल के साथ और ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करता है और बना देता है two F E O H C O three ferrous hydroxy carbonate और two C O two carbon dioxide भी निकलती है और पानी भी निकलता है। उसके बाद ये तत्व फिर से two F E O H C O three जो है फिर से पानी के साथ अभिक्रिया करता है और two F E O H का होल थ्राइस यानी कि फेरिक हाइड्रोक्साइड बनाता है और कार्बन डाइऑक्साइड निकालता है। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि जो आयरन है वो कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड अम्लीय प्रकृति का होता है। कार्बन डाइऑक्साइड जल और वातावरण में उपस्थित ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके बाइकार्बोनेट, कार्बोनेट, हाइड्रोक्साइड इन चीज़ों में परिवर्तित हो जाता है और इस तरीके से धातु अपनी सतह से खत्म होने लगती है और इसी को संक्षारण के नाम से जाना जाता है। अब ये अम्ल की परिस्थिति में हो रहा है, अम्ल की स्थिति में हो रहा है, अम्ल की उपस्थिति में हो रहा है, तो इसलिए हम इसको अम्लीय संक्षारण के नाम से जानते हैं। तो ये अम्लीय संक्षारण है। आशा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।